प्रशासनी कधिकारियों के लचर रवये पर चिंता जटा यह उन्होंने कहा कि विधान सभा सत्र के दौरान प्रशासनी कधिकारी गंभीर नहीं है जन समस्याओं और जन नेताओं की बातों पर गंभीरता लाई जाए रमन सिंग ने सोशल मीडिया पर एक्सपर लिखा है कि विधान सभा हमारे प्रदेश का सबसे गरिमा मैस सतन है जब विधान सभा सत्र चल रहा होता है तब पक्ष और विपक्ष दोनों इसके प्रति गंभीर होते हैं और ऐसे समय में प्रशासनी कधिकारियों को और अधिक सजग रहना चाहिए तब इस शासन में बैठे जन प्र राजगे जता रहे हैं डॉक्टर रमन से उन्होंने एक पोस्ट भी लिखा है जी बिल्कुल देखी ये पूरा मामला जो है विधान सभा सत्र के दौरान है जहां पर विपक्षी समय जो तमाम जो सदस्य से उन्होंने प्रसासनी कधिकारियों पर गंभीर आरोप लगाया कि विधान सभा सत्र के दौरान वो सासन को सही तरीके से जानकारी नहीं दे रहे हैं जानकारी देने में लेट लतीफ कर रहे हैं इसी के साथ ही समस्याओं का कि सुनवाई नहीं हो रही है इसको लेकर सक्ती दिखाने की मांग जो है विधान सभा सदस्य से की गई थी और सभी क को लेकर के बीनाराजगी जताई गई थी कि जो पूरो दिवंगत जो नेता है राजनेता है उनके निधन की जानकारी नहीं आरी और जो सत्र के दौरान जो जानकारी आनी चाहिए वो नहीं आती तो ऐसे में गंभीरता दिखाते हुए इसको सासन ने भी लिया है और इसमें बतों को गंभीरता से ले जी बिल्किल बहुत शुक्रा क्या काका इस्वाश्च थमाम जनकारी के लिए तो जनन प्रतिनी दि दी के पातों को गंभीरता से ले हैं जन समस्याओं पर अधिकारी ध्यान दे ये एक नसीहत भी देते हुए और नाराजगी व्यक्तिकी है डॉक्र रमन सीगुए खबर रायपूर से हर घर तिरंगा भ्यान चलाएगी बीजेपी आज तिरंगा यात्रा भ्यान को लेकर बैठक होगी और प्रदेश अध्यक्षुकिरन देव पवन साई इस बैठक में शामल होंग प्रदेश अध्यक्ष्य किरनदेव पवन साई इस बैठक में शामिल होने वाले हैं प्रकाश पासवान मंतरी ओपी चौधरी भी मौझूद रहेंगे और बड़ी संक्या में बीजेपी पदधिकारी विजद्वनान मौझूद रहने वाले तो हर घर तिरंगा अभ्यान को लेकर मत्पपुण बैठक और सिधरु करेंगे संवादाता तनू वर्मा जुड़ने हैं तनू हर घर तिरंगा अभ्यान को लेकर आज मत्पपुण बैठक बुलाई गई है भारती जंता पार्टी जो है 11 अगस्त से तिरंगा यात्रा निकालने जारी हो और 15 अगस्त तक चलने वाली इस यात्रा की रूप रिखा तैयार करने के लिए आज भाजपा कार्याले में महत्वपुल्न बैठक जो है वो रखी गई है करीब 11 बजे सी ये बैठक जो है शुरू होगी और इस बैठक में प्रदेश अध्यक्षे कीरन सीहदेव समित संगठन के तमाम वरिष्ट नेता और पताधिकारी जो है वो मौझूद रहेंगे और आपको बता दूँ कि 11 अग तक तिरंगा यातरा का पहले जो हा आयोजन किया जाएगा जिस पी जम्मदारी जो है युँआ मोर्चा को दी गई हो एसके बाद 13 अगस्त से 15 अगस्त तक जो है हर घर तिरंगा अभियान जो है वो चला आया जाना है और इस अभियान के तहद हर घर पे प्रत्येक और अखंडता को बनाया रखना है इसके साथ ही पिछले साल भी भारती जंता पार्टी के द्वारा हरगर तिरंगा अभ्यान जो है वो चलाया गया था वहीं इस बार इस अभ्यान में बच्चों को भी शामिल करने की कावायद जो है वो की जारी है ताकि बच्चे भी रास्ट प्रेम की भावना से जो होवे ओध प्रो थो और इसी अभ्यान को लेकर आज एक महदपूर्ण बैठक भाजपा कर्याल में रखी गई है इससे पहले भी जब प्रदेश प्रभारी निती नविन दोदी उसी 36 गट दोरे पर आया थे तब भी हर घर तिरंगा अभ्यान को ले करी लेंगे बहुत शुक्रिया तमाम चानकरी साजा करने के लिए और अब आगे बढ़ेंगे जहां राइपूर नगनिगम के पारशद वाटर ट्रीट्मेंट का बाठ बैंगलूरू और मैसूर से सीखेंगे सतर पारशदों का दलाज बैंगलूरू और मैसूर के लिए दो दो बड़े शेहरों के दौरी पर रहने बाले हैं वाटर ट्रीट्मेंट सिस्टम का पाच पढ़ने के लिए ये दौरा काफी महत्वपूर माना जा रहा है और समवादता तनू लगाता जुड़ी है तनू वाटर ट्रीट्मेंट प्लांट ये बहुती महत्वपूर है क्योंकि शुद्ध पानी और पानी की लगातार उपलब देता बहुती ज़रूरी है और इसके चलते पारशदों को मैसूर और अन्ने जगे भेजा जा रहा है जब बिल्कुल देखें कल नगर निगम के MIC के बैठक हुई थे और इस MIC के बैठक में तमाम एजेंडों पर जो है वो चर्शागी के थी जिसमें एक एजेंडा ये भी रहा है और इस एजेंडे के तहत आज जो है मेर समेच 70 वाट के जो पारशद है वो जो है मैसूर और बैंगलोर के दौरे पर रहेंगे और करीब एक हपते तक वो इस दौरे पर रहने वाले हैं वहाँ इन दोनों शहरों में नए वाटर ट्रिट्मेंट सिस्टम का जो है अध्यान पारसदों के द्वारे किया जाएगा इसके साथ ही उनके साथ नगर नीगम के कई अधिकारी भी जो हैं वो भी इस दौरे पर रहेंगे और करीब एक हपते का वक्त वहाँ पर गुजारा जाएगा इसके साथ ही वाटर सिस्टम के बारे में तो अध्यान किया ही जाएगा इसके अलावा दोनों शहरों में लागू जो है सफाई की व्यवस्ता कि हम बात करे है टेक्स वसू रापूर में भी इसे शुरू करने की कावाया जो है वो की जाएगी लेकिन सवाल यहां पर यह उट्टाई की हा अभी हाल ही में नगरी निकाई चुनाओं होने वाले है और इसके साथ ही महापौर का कारेकाल भी जो है वो समापती की ओर है ऐसे में जब उनका कारेकाल तरह की समस्या जो है वो होती है ऐसे में पांस साल तक नगर निगम की तरफ से इन समस्याओं को दूर करने के लिए आस तक कुछ नहीं किया गया लेकिन जैसे ही नुस चुनाओं जो है वो नजदीक आया है महापौर इजास डिबर समित सभी जो पारशद है वो अलग- से लागू किया जाएगो नी नियोजना और वेस्थाओं का क्लियांड मन आखिर कैसे किया जाता है जी बिल्कुल बहुत शुक्रिया आपका तनूत अमाम जानकरी के लिए तो इस तरीके से ये जो दौरा है काफी महत्पपूर है और आगे बढ़ेंगे जहां पर गरिया ब प्रशासन ने प्रभावित स्कूलों में फ्लोराइड रिमूबल प्लांट लगाए गए जो कुछ महिने चलने के बाद बंद हो गए अब प्रशासन ने प्रभावित स्कूलों में फ्लोराइड रिमूबल प्लांट लगाने की योजिना बनाई और अच्छली सिद्रू करेंगे बिलासपूर से समवादाता उमेश मौरे और शेक हिमरान गरिया बंद से जुड़गे तो सबसे पहले तो उमेश के पास चलते उमेश फ्लोराइड योगत पानी एक बहुत बड़ी समस्या है उन लोगों के लिए जिनके पास चुद्ध पानी उपलब्द नहीं हो पा रहा है और इसके चलते अब कुछ कड़े कदब मुठाई जाने की बात सामने आ रही है कि गरिया बन के 40 जो गाउं है वहाँ पर 6 करोड की लागत से वहाँ पर फ्लोराइड रिमूवल प्लांट लगाया गया था और ये प्लांट को उसी दिन के बाद बंद कर दिया गया जिसको लेकर हाई कोड में एक याचिका लगाई पूरी मामले की जो सुनवाई है वो 14 अगस्त को होनी है लेकिन कहीं न कहीं जिस तरीके से गरिया बंजीले में लगतार वहाँ पर फ्लोरेसिस डेंटल फ्लोरेसिस के जो मरीज हैं वो निकल कर सामने आ रहे हैं खास करके 6 से जो 8 साल 9 साल 10 साल की जो बच्चे हैं उनमें य प्लोराइट की मात्रा अधीक है एक 1.5 पीपी एम होनी चाहिए लेकिन वह मात्रा 8.3 पीपी एम है जिसको लेकर वहाँ पर स्वास्वी भागने एक विवस्ता दुरूस्त करने के लिए प्लान बनाया था जिसमें आप फ्लोराइट रिमूवल प्लांट लगा गया था ले इसके बाद कहीं न कहीं एक बार फिर से मरीजों की जो संक्या है वो बढ़ती जा रही है खास करके देव भोग प्ला जो ब्लाक है वहाँ पर 40 ऐसे गाउं है जहां पर फ्लोराइट यूग्त जो है वाटर सप्लाई होता है कास करके सीधे तोर पर जो इसकूली बच्चे है वो प्रभावित हो रहे हैं ऐसे में 40 इसकूलों 40 जो गाउं है वहाँ पर फ्लोराइट के लिए वहाँ पर प्लांट लगाया गया था लेकिन वो प्लांट बंद हो गया है और बिलकुल उमेश और गरियबन से हमारे साथ शेख हिमरान भी जुड़े हैं शेख हिमरान ना सि कि दात खराब हो रहें अन्य समस्या भी होती हैं कई बार किड्नी की परिशानिया भी खड़ी होती हैं और ऐसा भी देखा गया है कि 2016 से चली आ रही यह समस्या अभी तक इसका पुखता हल नहीं निकल पाया है साथ ही मौत के आंकड़े भी देखे गए थे फ्लोराइट के बाद फ्लोराइड रिनुवल प्लांट जो लगा गये थे वह कुछ दिनों बाद बंद हो गये ताला लग गये और इस वजह से बच्चों को जो है और ग्रामिनों को फ्लोराइड युकत पानी पीने पीना पड़ा जिसके वजह से उनके दात पील हो रहे हैं और अन्य ब पड़ हुए हैं मामला कोड तक गया है कोड में सुनवाई हैं लेकिन कहीं न कहीं है बड़ी लापरवाही की बात इस लिए नजर आती है क्योंकि वहां पर जब सर्वे हुआ था तो जीरो पॉइंट नाइन पॉइंट पीपीम जो समान्य पाया जाता है इससे मानक आधिक जो है फ्लोराइट पालिक मिला जो आठ है पॉइंट नौ पीपीम तक है इसके बाद जो प्लांट लगाए गये वह न कभी चालू हुआ और ना उसका फायदा ग्रामिलों को मिला आज हमने जब इसकूल में गये तो इसकूल के तमाम जो रिमोल प्लांट है वह हमें बंद पड़े मिले और इस तरह के प्लांट लगाए गये हैं जहां पड़ताला लटका हुआ है इसका सुद्ध पानी लोगों को नहीं मिल पा रहा है जिसका वज़े से दात पीले हो रहा है बलकि किड़नी पर भी पढ़ रहा है साथ ही जो दात खराब हो रहे हैं इसका इलाज ब पर अब बहुत बहुत शुक्री आप दोनों का तमाम ज्यान करी साजा करने के लिए हलांकि अभी दावा किया जा रहा है और जैसे कोड की तरफ से भी स्परस्ट किया गया है कि रिपोर्ट दी जाए कि आखरिकर यहां पर क्यों व्यवस्थित इंतजामात नहीं हो पाएं को गंभीरता से लिया है कोड ने इस मामले में मुख सचीव को इसकी जाच कर चार सब्ता हमें जवाब देने कर नर्देश दिया मामले की सुनवाई के दौरान याचिका करता के वकीले मवेशी की मौत के आखरे भी कोड में पेश किये हैं जिसमें उन्होंने कोड को बताया कि इस साल जन्वरी से अब तक 73 हाथसों में 55 लोगों की मौत हो गई याचिका में खा गया है कि रायपूर बिलासपूर मार्ग इस मामले में सबसे जादा खतरनाक हैं साथी प्रदेश के रास्क्वे राजमार्गों पर बावन ऐसे स्थाने जहां पर मवेशियों की कारण सबसे जादा हाथसे होते हैं हाई कोड में प्रदेश भर की सडकों पर आवारा खुतों और मवेशियों को लेकर दायार जन्हित याचका पर सुनवाई हुई जिसके बाद कोड ने नगर पाली का निगम आयुकतों और ग्राम पंचायतों को सडकों पर पश्यों को आने से रोकने के लिए कड़े निर्देश दिये खबर बलोड़ा बजार से बड़ी खबर है जहां पर नाबालिक लड़के की लाश मिली है नाले में बहे 17 बर्षी नाबालिक की लाश मिली है नहाने के दौरान खोड़ सी नाले में बहा था नाबालिक जियार फ्राइपूर और नगर सिना ने निकाला श्यब यूपी के इटावस जिले का रहने वाला नाबालिक बताया जा रहा है बड़ी खबारे बलदो बजार से जहाँ पर नाबालिक लड़के की लाश मिली नाले में 17 बर्षी नाबालिक की लाश मिली है नहाने के दौरान खोड़ सी नाले में नाबालिक बहा था खबर अमिकापुर से विधायक राजे शगरवाल का बयान जहां गंगापुर के वाड़ बासियों की समस्या जल्द दूर होगी रिहाशी लाके में शराब दुकान से वाड़ बासी परिशान है सालों से शराब दुकान हटाने की मांग कर रहे हैं दो महिने में हटेगी गंगापुर से शराब की दुकान शराब दुकान हटाने का अधिकारियों को नर्देश दिया गया है खबर अंबिकापुर से है जहां विधायक राजेश अगरवाल का बयान गंगापुर के बाड़वासियों के समझतर जल्द दूर होगी रहाश इलाकों के पास जो शराब की दुकाने है ने जल्दी अटाया जाएगा दरसन यहां के लोग लगतार शराब की दुकाने हटाने के मांग कर रहे थे जिसे हटाई जाने के लिए आश्वफ्त किया गया हो गई है एंडर भी हो गया है और बहुत जल्दी उसका नया दुकान बन जाएगा मेरे को लग रहा है दो महिने के अंदर हर हालत में हर हालत में ट्रास वहां से हटेगी और आगे बढ़ेंगे राजिनान गाउन से खबरे जुहां केलते 18 जुआरी ग्रफ्तार के लिए जुआरियों से 11,000 कैश 14 मोबाइल भी जफ्त किया गया है जुआ एक्टे के तहक पुलिस ने कारवाई की है बसंदपूर थानक शेतर के हाट बजार का ये पुरा मामला साम ने आया है जोगी डोगरी जंगल में मिला नरकंकाल मरवाही का मामला है जहां मरवाही तानक शेतर के मरवाही का पूरा मामला है तेहसिलदार सहित बीमो मौके पर पहुंचे कंकाल को पौरन से जाज के लिए भीजा गया तो पेंडरा का ये पूरा मामला सामने आ रहा है जहां पर जंगल में मिला नरकंकाल नरकंकाल मिलने से शेतर में संसनी फैल गई है जोगी डोगरी जंगल में नरकंकाल मिला है खबर बलरामपूर सेहजापर हाथी ने उत्पात मचाया है दल से बिछणे हाथी ने जम कर उत्पात मचाया चाकी गाउं में एक घर को तोड़ दिया गया घर में रखे अनाज को बरबाद कर दिया गया हाथी के आतंक से ग्रामेडों में देश्चत पहली हुई है रामा नुजगंज बन चितर में हाथी ने डेरा जमा लिया है और ये देखी किस तरीके से हाथियों ने ग्रामेड चितर में घरों को नुक्सान पहुचाया और हाथियों के आतंक से ग्रामेड देश्चत में बने हुए हैं डर के साइड में जीने के लिए मजबूर हैं क्योंकि हाथियों की आमद से इलाके में ग्रामिनों को तो नुकसान हो ही रहा है साथी जान का खत्रा भी बना रहता है 36 गड़ में करन की चपेट में आने से हाथियों की मौत पर बिलासपूर हाई कोट ने नराजगी जताई है कोट ने एक याजका पर सुनवाई करते हुए चिंता जताई है कोट ने इस मामले में तीखी टिपणी करते हुए कहा कि क्या ऐसा ही सब खत्म हो जाएगा अगर वाली अड़लाइन को नहीं बचाएंगे याजका करता ने अपनी याजका में कोट को बताया कि पिछले तीन साल में प्रदेश में के साथियों की मौत करन करन करने का नरदेश दिया है मामले के अगली सुनवाई 3 अक्टूबर को होने वाली है रायपुर शेहर में भिक्षा बृत्ती में सनलिप्त लोगों के रस्क्यू का काम ठंड़ा पड़ चुका है इन दिनों शेहर छे तरह के भिकारियों से भरा है कोरोना काल के बाद से शेहर में भिकारियों का रस्क्यू कर पुनरवास कराया जाने का काम तेज़ी से शुरूआ था लेकिन अब ये पहले के जैसे रफ्तार के साथ नहीं चल रहा है इसके चलते अब शेहर के चौक चराहों पर भिकारी लोगों से पैसे मांगते हुए नजर आ रहे हैं भिकारियों का ये दल महरास्त्र के गोंदिया भंडारा जैसी जगहों से रायपुर पहुँच रहा है और इसके अलावा भुपाल और राजिस्थान जैसी जगहों से भी व्यपार के नाम पर भीक मांगने वाले लोग शेहर में मौचूद हैं ये लोग पैन और कान खुजाने वाली सामगरी बेचने के नाम पर लोगों से पैसे मांगते हैं कुछ भीकारी पर्मनेंट इस्थान बनाकर भीक मांगते हैं और इनमें बड़े पैमाने पर ऐसे भीकारी शामिल हैं जो भीक मांगर नशा खोरी करते हैं अभी कि युद्ध नशे के विरूद्ध का ओक्विए इसमें जो लोग रोड़ पर जिसे कुछ मांगने वाले लोग हैं वो नशे में चले आते हैं या नशे के जो संभावी छेतर हैं उनका चिन्ध हंकन करके वहाँ पर हर पकार से समझाने से कारवाई से जिस पकार से उनको रोका जा सकता है कारवाई की जाए करने की कोशिश जारी है और बहुत जल्दी है कि उन्यार तैयार करके एक साथ इस पर अमल भी किया जाए गया ताकि इस ताइटी की गत्रिजिंगे रोक लगाई जा सकते हैं और चलिए आप देखेंगे बीस बड़ी कबरे तेस अंदाज में है